Hello student, welcome to my channel Gyapan Academy. So आज के इस वीडियो में हम आपको आर्टिकल्स ए एंड द के प्रयोग को आगे बढ़ाते हुए हम यह बताने वाले हैं कि consonant letter से बनने वाले वो कौन से वर्ड होते हैं जिसके पहले एन का प्रयोग किया जाता है। So let's go to start. तो चलिए अब उस वर्ड को लिख लेते हैं, वो कौन सा वर्ड है जिसके पहले एन का प्रयोग किया जाता है। तो हम लिखेंगे honest man, hour, M A. ये डिग्री है, यानी मैं एम ए किया हूँ तो ये डिग्री है। ये आवर का मतलब होता है घंटा, यानी एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा। ऑनेस्ट मैन मतलब ईमानदार, ईमानदार व्यक्ति। चलिए हम दो तीन एग्जाम्पल के तहत आपको समझा देना चाहते हैं और ये क्लियर कर देना चाहते हैं कि ऐसी वो कौन सी कंडीशन आती है जो consonant letter से बनने वाले Noun Word के पहले एन का प्रयोग किया जाता है। तो देखिए, वैसे हम पिछले वीडियो में बता चुके हैं कि ए ई आई ओ यू से बनने वाले जो भी Noun Word होते हैं उसके पहले एन का प्रयोग किया जाता है, और ए ई आई ओ यू को छोड़कर जो बचे हुए जो भी लेटर होते हैं, जैसे 21 लेटर्स, तो उस 21 लेटर्स को हम consonant letter कहते हैं और उससे बनने वाले जो भी Noun Word होते हैं, ठीक है, उसके पहले ए का प्रयोग किया जाता है। लेकिन पिछले वीडियो में यह बात क्लियर हो चुकी है कि consonant letter से बनने वाले वर्ड के पहले ए का प्रयोग किया जाता है, तो वो consonant letter से कुछ ऐसे वर्ड क्यों होते हैं जिसके पहले एन का प्रयोग किया जाता है, तो हम यहाँ क्लियर कर देते हैं। देखिए, एन का प्रयोग करते समय दो बातों को ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है। पहला यह कि वो ए ई आई ओ यू से वो Noun Word बन रहा हो, जैसे ए से एप्पल, ई से एलिफेंट, ठीक है। ऐसे करते करते ये जो पांच वर्ड है, पांच लेटर जो हैं ए ई आई ओ यू, इस पांच लेटर से जितने भी दुनिया के Noun Word बन रहे हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना है कि ए ई आई ओ यू, यानी कि पहला ध्यान क्या रखना है, पहला ध्यान यह रखना है कि ए ई आई ओ यू ये पांच लेटर से उस वर्ड की शुरुआत हो। और दूसरा यह ध्यान रखना है कि उसका प्रोनाउंसिएशन यानी उसकी उच्चारण जो है वो स्वर वर्ण से मिलना चाहिए। क्या मतलब स्वर, स्वर माला किसे कहते हैं? तो आप पढ़े होंगे बचपन में अ, अ, आ, ई, ई, उ, उ, ऐसे करके आप अ तक पढ़े होंगे। तो दूसरा बात क्या ध्यान रखना था कि अ, आ, ई, ई, उ, उ, री, ए, ऐ, ऐसे है अ तक, यानी कि इसमें से अ से लेकर अ तक के अगर हम अ से लेकर के अ तक पढ़ें तो ये जो उच्चारण हम कर रहे हैं अ से लेकर अ तक पढ़ने के लिए जो स्वर वर्ण का, तो इसका उच्चारण भी इस Noun वर्ड से मिले। यानी कि हम एप्पल लिखेंगे तो कैसे लिखाएगा, एप्पल ऐसे लिखाएगा। तो कहीं ना कहीं से जब हम इसको लिखते जाएंगे तो इसमें ए आई आता है, ठीक है। तो यहाँ ए से इसकी उच्चारण की जा रही है, यानी इसके उच्चारण अ से लेकर अ तक के लेटर में से वो ए उच-, ए लेटर है जिससे एप्पल की उच्चारण की जा रही है। और पहला भी यहां पर नियम लागू हो गया कि ए ई आई ओ यू से बनने वाले Noun वर्ड होना चाहिए। और दूसरा नियम ये लागू हुआ कि अ से लेकर अ तक के बीच में कोई ऐसा लेटर है जिसकी उच्चारण इसकी की जा रही है, माने जि-, जिस लेटर की उच्चारण एप्पल को कहने के लिए की जा रही है। यहां आपको क्लियर हो गया, यानी कि किसी भी consonant letter से बनने वाले वर्ड, ये ध्यान में रख लीजिए स्टूडेंट, कि किसी भी consonant letter से बनने वाले Noun वर्ड अगर उसकी उच्चारण अगर अ से लेकर अ तक के स्वर वर्ण से अगर हो रहा है तो याद रखिएगा, भले ए ई आई ओ यू से न बन रहा हो, लेकिन अगर उसकी उच्चारण अगर अ से लेकर अ तक के लेटर से किसी भी वर्ड, किसी भी लेटर से अगर उसकी उच्चारण की जा रही हो तो उसके पहले An का प्रयोग होगा। तो यहां पर ऑनेस्ट अगर लिखना है, ठीक है, तो ऑनेस्ट कैसे लिखेंगे हम, ऑनेस्ट इस तरह लिखते हैं। तो यहां पर सीधी सी बात है कि An का प्रयोग होगा। क्यों? क्योंकि यहां पर सेकेंड लॉ लागू हो रहा है, ठीक है, आर्टिकल्स के सेकेंड लॉ यहां पर लागू हो रहा है। आर्टिकल्स के दो लॉ को याद रख लीजिए, कभी भी An का प्रयोग करते हुए आप आर्टिकल्स के दो लॉ को याद कर लीजिए। या तो ए ई आई ओ यू से बनने वाले जो भी Noun वर्ड होंगे वो ए ई आई ओ यू से बन रहा हो और साथ में उसकी उच्चारण अ से लेकर अ तक की किसी लेटर से हो रहा हो, ठीक है। और नहीं तो अगर ए ई आई ओ यू से नहीं बन रहा हो, लेकिन अगर किसी consonant letter से बनने वाले Noun वर्ड के Noun वर्ड की उच्चारण अगर सेकेंड लॉ के माने अ से लेकर अ तक के किसी भी लेटर से अगर उसकी उच्चारण की जा रही हो तो याद रखिएगा वहां पर An का प्रयोग होगा, भले ही पहला नियम लागू ना हो रहा हो। क्लियर हो गया? तो यहां देखिए, अब आवर लिखना है तो इसकी आवर की प्रोनाउंसिएशन स्वर वर्ण से होती है, क्योंकि यहां हम लिखेंगे तो इस तरह होगा, कुछ इस तरह आवर इस तरह लिखा जाता है, तो हम यहाँ पर An का प्रयोग करेंगे। फिर अगर एम है, जैसे मैं एम ए हूं, I am N M A, ठीक है, तो क्या होगा, यहाँ पर An का प्रयोग होगा। क्यों होगा? क्योंकि एम ए इस तरह लिखा जाता है, एम ए।
अब देखिए औ, आ, ए, इसके उच्चारण किससे हो रही है? स्वर वर्ण से हो रही है। तो सीधी सी बात है कि हम यहाँ पर An का प्रयोग करेंगे, नो डाउट। तो यहाँ आपको क्लियर हो गया। एक और चीज हम वीडियो को एंड करने से पहले हम आपको एक और चीज बता देना चाहते हैं कि स्टूडेंट, हमने पिछले वीडियो में भी इसका बहुत, इस वर्ड को बार-बार हम रिपीट कर रहे थे और इस वीडियो में भी हम बार-बार रिपीट कर रहे हैं, बार-बार कह रहे हैं कि ए ई आई ओ यू से बनने वाले जो भी Noun Word होते हैं, consonant letter से बनने वाले जो भी Noun Word होते हैं, उसके पहले ए An का प्रयोग किया जाता है। आपने पूरा आ, हमारे दिए गए कंसेप्ट को आप क्लियर कर लिए, लेकिन यहाँ पर एक सवाल क्रिएट होता है, सर नाउन होता क्या है? वैसे नाउन को अगर हम बताएं तो समय तो बहुत ज़्यादा लगेगा और नाउन के लिए हम एक अलग से वीडियो भी वैसे हम तैयार करेंगे, आप इसके लिए भयभीत ना हो, आप टेंशन ना लें। हम नाउन को यहाँ पर बिल्कुल इसी वीडियो में आपको बता देना चाहते हैं कि नाउन उसे कहते हैं, यानी कि हम बोल रहे हैं ना बार बार कि Noun Word से, Noun Word के पहले ए An का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ आप जान ले, याद रख ले कि नाउन उसे कहते हैं जो चीज आप दुनिया के अंदर देख रहे हैं, यानी आपके आमने सामने इर्द गिर्द जो कुछ भी दिखाई दे रहे हैं वो सब नाउन है। वो अलग बात है कि हम नाउन का एक अलग वीडियो तैयार करेंगे जिसमें हम बताएंगे कि नाउन के कितने भेद होते हैं, यानी कि जो भी मटेरियल दिखाई दे रहे हैं, जो भी आपके आसपास जो भी वस्तुएं दिखाई दे रहे हैं वो तो नाउन है, लेकिन वो कौन सा नाउन है वो हम अलग से वीडियो बनाएंगे। आज के लिए बस इतना ही स्टूडेंट, फिर अगले वीडियो में मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।